So hello soselearners, high end 21 century का जो पार्ट बी है, मैं उसके बारे में, सेट बी है उसके बारे में बताने वाला हूँ आपको कौन कौन से प्रोजेक्ट्स बनाने हैं। काफ़ी ज़्यादा आसान है, जो सेट बी है उसमें से कोई भी एक आपको बनाना है, काफ़ी ज़्यादा आसान है ये आपके लिए, है ना, पहले वाले से तो ज़्यादा ही आसान है। देखो अगर मैं यहाँ बात करूँ, सबसे पहला जो प्रॉम्प्ट है इसमें आपको क्या बनाना है, फर्स्ट प्रॉम्प्ट में एक अलार्म क्लॉक बनानी है। आपको क्या बनानी है, एक अलार्म क्लॉक बन, क्लॉक बनानी है, जिसमें देखो यहाँ पर लिखा है combine electrical, electrical electronic component like motor, LED, इन सबको यूज़ करके बनानी है। और environmental awareness, build an alarm clock, alarm clock powered by sunlight, sunlight और काइनेटिक एनर्जी। मतलब आपकी जो सनलाइट है ना वो, आ, मतलब सनलाइट कह रहा हूँ, आपकी जो क्लॉक है, अलार्म क्लॉक है, वो सनलाइट से चलनी चाहिए। मतलब कि कुछ इस तरीके का मॉडल बनाना है आपको कि जैसे ही सूरज उगे तो आपका उसमें अलार्म, अलार्म बज, बज जाए एकदम से, है ना। या तो फिर आप उसमें टाइमिंग सेट कर सकते हैं। It could incorporate, it could incorporate sound, incorporate sound effective, sound effects, simulating natural, simulating nature, promoting a peaceful wake up experience. मतलब कि उसमें आपका कुछ ऐसा साउंड होना चाहिए जो पीसफुल साउंड हो, ठीक है। काफ़ी क्रिएटिव बनानी है ये आपको। और क्या, consider following prompt, following prompt to guide your design process. देखो कैसे था, मटेरियल रिक्वायर्ड और इलेक्ट्रॉनिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंसेप्ट होना चाहिए, और क्या कॉस्ट इफेक्ट डिज़ाइन होना चाहिए आपके, मतलब कि वो अंडर कॉस्ट होना चाहिए और डिज़ाइन अच्छा सा होना चाहिए उसका, और सस्टेनेबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी होनी चाहिए, टूटनी नहीं चाहिए। क्या होता है ना, हम सोते सोते अलार्म क्लॉक पर हाथ रख देते हैं तो वो हल्की फुल्की होगी तो टूट ही जाएगी। Once you have design your alarm clock, create prototype and set it for, set it for functionality, durability and sustainability. You may be, you, you may need to make adjustment to, to your design based on the result of your testing. मतलब आपको पूरा टेस्टिंग करना है, ड्यूरेबिलिटी होनी चाहिए उसकी, सस्टेनेबिलिटी होनी चाहिए और अच्छे से काम करनी चाहिए। आपकी जो अलार्म क्लॉक होती है आपको सुबह सुबह उठाते, और सनलाइट से भी आप उसमें ना सोलर पैनल भी लगा सकते हैं कोई छोटा सा, ठीक है। तो ये आपको एक्सपीरियंस करके एक स-, मतलब क्लॉक बनानी है जो कि आपकी कोई अलार्म क्लॉक होगी। मान लीजिए इस तरीके से है और ऐसे करके आप उसको खड़ा करेंगे, एक अलार्म क्लॉक होगी आपकी, ठीक है, जिसमें आप अपनी तीन सुइयाँ बना दोगे इस टाइप से, ठीक है। या आप वो भी ले सकते हैं, कोई घड़ी टूटी हुई हो तो उसकी मशीन होती है, वो भी ले सकते हैं, ठीक है। देखो expected outcome, student can create three dimensional, ये आपको थ्री डायमेंशनल बना ली है। और क्या innovate, Alarm clock different materials, और ये आपकी डिफरेंट मटेरियल से बनी हुई होनी चाहिए, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक सेंसर, सेंसर होगा तभी आप उससे काम कर सकते हैं। और क्या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट का, कंपोनेंट, कार्डबोर्ड, न्यूज़पेपर और वेस्ट मटेरियल होना चाहिए। अब क्या है that, that are easily able, available, available at home, आपके घर पर इजीली अवेलेबल होंगे। और क्या please feel, <coughs> please feel free to use any innovative technology, any innovative technology sensor that, sensor that can be incorporated in your prototype. मतलब आपका क्या होना चाहिए, सेंसर वेंसर वाली होनी चाहिए, अच्छी खासी आपकी जो क्लॉक होनी चाहिए वो होनी चाहिए, ठीक है। तो आपको बनानी है, ध्यान रखना है, आपको एक मॉडल बनाना है ये आपको, अगर आपने ये बना देना तो सिलेक्शन आपका पक्का है। चलो बाकी आगे वाली भी हम बात करते हैं इसमें, ठीक है। हम्म, अगला वाला जो प्रॉम्प्ट टू है उसमें create a budget for class trip, ये काफ़ी ज़्यादा आसान हो सकता है आपके लिए। एक बजट बनाना है आपको क्लास ट्रिप के लिए। इमेजिन मतलब कि आप लोग हैं जो कि थर्टी स्टूडेंट्स के साथ है ना एक ट्रिप पर जा रहे हैं हिल स्टेशन पर, मतलब कहीं पहाड़ों में जा रहे हैं। तो head of the finance club, आप क्या हैं, एक head of the finance club हैं और you have to plan entire trip, आपको पूरी की पूरी ट्रिप प्लान करनी है। अब आप कैसे प्लान को, ट्रिप को प्लान करेंगे वो आपको देखना है, वो मैं आपको बताऊंगा अभी किस तरीके से आप ट्रिप को प्लान कर सकते हैं, ठीक है। और देखो create a budget, create a budget that indicates, sorry हाँ, that indicates the cost of experience might be incurred. और क्या देखो some points to consider while creating budget, आपको क्या करना है, एक बजट बनाना है, अपना ट्रिप का बजट बनाना है। देखो मैं बता दूंगा अभी आपको किस तरीके से ट्रिप का बजट बनाना है, ठीक है। अभी यहाँ पर अभी मैं बना के भी दिखाऊंगा थोड़ा सा, है ना। Some points to consider while creating the budget. देखो चूज़ अ डेस्टिनेशन, एक आपको डेस्टिनेशन चूज़ करनी है, मतलब जो होता है ना एक बजट बनाना है आपको कि भाई कितने बच्चे जा रहे हैं, एक आपको डेस्टिनेशन चूज़ करनी है उसी में ही, और टाइमिंग, ट्रैवल टाइमिंग और कॉस्ट लिविंग, वहाँ पे रहन सहन की क्या कॉस्ट होने वाली है पर स्टूडेंट, और culture action attractions, weather, calculate the cost of lodging, मतलब कितनी कॉस्ट होगी जितना भी हमारा लॉजिंग का सामान वामान होगा, फूड एक्टिविटीज़ है ना, एवरीडे पर ट्रिप लेंथ कि दिन का कितनी लेंथ होने वाली है, मतलब कितना पैसा लगेगा हमारा, ये सारी चीज़ें आपको उसमें बनानी है, मतलब एक टेबल बना करके उसमें, उसमें मेंशन करनी है ताकि सारा हिसाब किताब आप आराम से लगा सको। आपको calculate transportation, calculate transportation cost, travel to the place, other local transportation, मतलब आपको कैलकुलेट करनी है ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट की। हाँ जी, जो आपने बस या तो फिर कैरावन बुक करी है उसको कितने में करी है और कितने बच्चे उसके हिसाब से अपना अपना किराया भाड़ा देंगे, ठीक है। मतलब कि पहले इकट्ठा कर लेना आपको। एस्टिमेट फूड कॉस्ट, आपको फूड कॉस्ट भी एस्टिमेट करनी है उसी के ही अंदर। और Planning activities, planning activities for for the trip such as such as visiting measurement museum, visiting museum, hiking और अटेंडिंग कंसर्ट कॉन कॉन्सर्ट्स। हाँ, मतलब कि यहाँ सारी की सारी कॉस्टिंग आपको पता लगानी है कि विजिट करने का कितना है, हाइकिंग का कितना है, कॉन्सर्ट को अटेंड करने का कितना लगेगा, ये सब चीज़ आपको उसमें मेंशन करनी है अपने अपनी शीट में। और इंक्लूड अनएक्सपेक्टेड एक्सपीरियंस और you have you have be evaluated based on your activity based on your activity assumption while creating the budget and factor associated with the complete complete planning process. यहाँ पर आपको ये इस तरीके से पूरी की पूरी ट्रिप बनानी है। जैसे हम कहीं घूमने जाते हैं ना घर में, हम पहले उसका प्लान बनाते हैं जी बस का इतना खर्चा आ जाएगा, खाने का इतना खर्चा आ जाएगा, है ना। अब ऐसे करके आपको बनाना है, खाने का इतना है कि हम कोई कॉन्सर्ट ज्वाइन करते हैं उसमें इतना खर्चा आएगा, और हाइकिंग करेंगे, राफ्टिंग करेंगे तो इन सब में कितना कितना खर्चा आने वाला है, ये सब आपको कितना ए फोर पेज पर मेंशन कर देना है, या एक्सेल शीट पर या गूगल शीट पर, ठीक है। और क्या है, showing all the steps, showing all the steps evaluating the budget, सारे स्टेप्स दिखाने आपको। Use creative use creative visual and clear explanation, आपकी एक्सप्लेनेशन क्लियर होनी चाहिए उसमें। Mention all the assumptions clearly, assumption should be close to realistic amount, और ये आपके रियलिस्टिक अमाउंट होने चाहिए, ये नहीं आप करोड़ों में लिख रहे हो, है ना। तो अब क्या है, you are required to bring the plan on the day, आप इस प्लान को वहाँ लेके जा सकते हो, अपने लेके जाना ही पड़ेगा यार आपको, है ना, जहाँ पर अब आप अपना इंटरव्यू देंगे, ठीक है। अब क्या है, you will be evaluated based on cost assumption and creativity perception. हाँ, तो इतना समझ में आ गया होगा आपको। ये बनाना कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक बार देखो, आप क्या कीजिएगा, एक चार्ट लेना, एक चार्ट पर ऐसे करके एक बॉक्स बनाना, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये ऐसे करके है, इस चार्ट पर मान लीजिए आपने इस तरीके से कोई एक बॉक्स बनाया, ठीक, ये बॉक्स बनाया ना ऐसे करके। अब क्या करना है आपको, इस तरीके से लाइन खींच लेना, हम्म, ऐसे करके बॉक्स बना लेना सारे। <clears throat> ऐसे बॉक्स बना लोगे। यहाँ पर देखो टोटल स्टूडेंट्स, ठीक है, टोटल स्टूडेंट्स लिखना, यहाँ पर ट्रैवलिंग कॉस्ट, यहाँ पर फूड कॉस्ट, और जो वहाँ पर जो मतलब रोम, रोम मतलब कि घूमने फिरने की कॉस्ट होगी, वो सब लिखना। यहाँ स्टूडेंट्स लिखना, कितने स्टूडेंट्स हैं, है ना, उनकी फिर मनी लिखना, कितना कितना पैसा किस किस में लगेगा, है ना बेटा, ये आप लिख सकते हैं, कितना खर्चा आने वाला है, इस तरीके से आपको बनानी है वो, ठीक है। <clears throat> चलिए भाई ये वाला तो हो गया है हमारा, कौन सा था, हम्म, प्रॉम्प्ट टू हो गया। प्रॉम्प्ट थ्री देखो आपको सीडू कोड और, अ, फ्लो चार्ट बनाना है। ये मैं आपको पिछली वाली वीडियो में भी बता चुका हूँ, जो फर्स्ट मैंने, अ, सेट ए दिखाया था उसमें मैं आपको दिखा देता हूँ सीडू कोड और प्रॉम्प्ट, अ, फ्लो चार्ट कैसे बनाते हैं, ठीक है। अ, सीडू कोड और फ्लो चार्ट अभी दिखाता हूँ मैं आपको, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। कहाँ गया हमारा, नहीं यहाँ नहीं है, गैलरी में। ये हमारा फ्लो चार्ट है, ठीक है। ये हमारा कुछ इस तरीके से फ्लो चार्ट है, इसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखो ये इसके कुछ सिंबल्स हैं, ये जो होता है ये वाला स्टार्टिंग एंड एंडिंग का सिंबल है, और ये वाला जो आपको पैरेललोग्राम दिखाई दे रहा है ये इनपुट और आउटपुट का है, और ये इस तरीके से ट्रायंगल है, ये प्रोसेस सब शो करता है। और ये वाला जो फोर्थ वाला जो सिंबल है वो सिलेक्शन और डिसीजंस बताता है, और ये फिफ्थ वाला है ये लॉजिकल फ्लो बताता है, ठीक है। और इसको किस तरीके से बनाना है, मान लीजिए एक एग्जाम्पल है उसमें दिया रखा है, वो आपको बनाना है, ठीक है। जैसे यहाँ देखो algorithm to add two numbers ten and twenty, इसको आप बना सकते हैं। देखो स्टार्टिंग ये रही इस तरीके से, है ना, ये स्टार्टिंग हो गई, फिर इस तरीके से ये सेकंड वाला, सेकंड वाला बता सकते हैं आप, ये वाला, फिर इस तरीके से आपको बनाना है, ठीक है। समझ गए होंगे आप। इसी तरीके से है, ज़्यादा कुछ कठिन नहीं है इसमें। बाकी मैं इसके बारे में एक्सप्लेनेशन कर चुका हूँ फ्लो चार्ट और शेडो कोड के बारे में पिछली वीडियो में भी। चलिए तो इसको स्किप करते हैं, अपने अगले वाले पे चलते हैं। हम्म, अगला वाला प्रॉम्प्ट फोर है, जिसमें आपको प्रोटोटाइप वर्किंग मॉडल बनाना है एक, जिसमें poster search, poster for search rescue evacuation operation. यहाँ रेस्क्यू मतलब बचाव का एक ऑपरेशन का एक आपको मतलब पोस्टर बनाना है, या तो फिर आप एक वर्किंग मॉडल भी बना सकते हैं। देखो नॉर्थ इंडिया, यहाँ पर क्या बोला है, अभी इसको पढ़ के समझाता हूँ आपको। North India is the, North India is the, uh, consentive, uh, consensitive and consen and consensitive and sensitive है, सॉरी क्या है ये, North India is an eco sensitive, sorry यार क्या पढ़ रहा हूँ मैं, कंसे ई तो भूल गया मैं, eco sensitive, eco sensitive and disaster prone, मतलब नॉर्थ इंडिया है, यहाँ पर क्या है इको सेंसिटिव है ये और डिजास्टर प्रोन जोन है ये। क्या यहाँ पर डिजास्टर आते ही रहते हैं, लैंड लैंडस्लाइड हो गया, could bast और अर्थक्वेक आर फ्रीक्वेंटली ऑकरेंस, यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा हमें ये सब चीज़ें मिलती हैं नॉर्थ इंडिया में। तो अब देखो क्या है, state disaster S D R F और, अ, N D R F, Agencies play a vital role in the rescue operation. मतलब ये जो है ना, ये डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फोर्स और नेशनल डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, ये क्या करती हैं, काफ़ी इनका अच्छा रोल है। अब क्या, to help these agencies import implement operations, what type of robotic, what type of robotic system do you think are necessary to enhance the capabilities of ensuring safe और सर्विलेंस। मतलब कि आपको कोई ऐसा रोबोट बताना है, बनाना है जो कि इन, इन वाली संस्थाओं को, ये जो हमारा ये है ना S D R F, S D R F और एन डी आर एफ, इनको हेल्प करे कि जो आपने बनाया है। हम्म, अब देखो, propose one, propose वर one innovative robotic, robotic solution tailored, robotic solution tailored for search rescue, for search rescue and evacuation, evacu-, evacuation operations, considering the, considering the challenge, uh, terrain and urgent need during the emergencies. मतलब आपको कुछ ऐसा एक रोबोटिक टाइप बनाना है जो कि एमरजेंसीज के टाइम पर बहुत ज़्यादा काम आए और वो सर्विलेंस रखे, चीज़ों को बता सके कि हाँ जी ये प्रॉब्लम आने वाली है तो इससे आप बच सकें, है ना। आपको उसके अंदर सेंसर वेंसर लगाने पड़ेंगे, ठीक है। अब क्या है, use your creative and technical skills to design a prototype of working model poster. हम्म, और देखो एक्सपेक्टेड आउटकम क्या है, student can make chart drawing write, write up, write up and poster for solution. आप चार्ट भी बना सकते हैं, ड्राइंग भी बना सकते हैं, एक इसका आप मॉडल भी बना सकते हैं, ठीक है। अब क्या, they can make a robotic solution, है ना, और they can also make model of robots, robots which can help in the disaster situation. ये आप इसके लिए रोबोट भी बना सकते हैं और आप एक मतलब उसमें भी बना सकते हैं, एक पोस्टर पर भी बना सकते हैं इसको, ठीक है। और प्रॉम्प्ट फाइव क्या कहता है, डिज़ाइन अ पैकेजिंग नूडल। इसमें क्या करना है, सिंपल, मैंने आपको पिछले साल भी बताया था कि आपको एक नूडल का पैकेट, पहले डायमंड चिप्स का था, मतलब चिप्स का था, अब आपको अपना ही खुद एक ब्रांडिंग करनी है। उस ब्रांडिंग में आपको एक चार्ट पर बनाना है ये, ठीक है। ब्रांडिंग करके उसको मतलब एक नूडल का पैकेट बना देना, उस पर पैकेट बनाने के बाद फिर आपको क्या करना है, उस पर नाम वाम लिख देना, अपना ब्रांड लिख देना, लोगो बना देना और उसको एक्सप्लेन कर देना दो ढाई सौ वर्ड्स में, ठीक है। तो बस यही बनाना है इस वाले में, आपको प्रॉम्प्ट फाइव में ज़्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। और डिज़ाइन, अब छठे में क्या है, डिज़ाइन अ चेयर। आपको इसमें एक चेयर डिज़ाइन करनी है जो नेचुरल ऑब्जेक्ट की होगी, जिसमें क्या है, एक स्टूडेंट उस पर, स्टूडेंट टू क्रिएट, अभी बताता हूँ इसमें क्या क्या है, हाँ कहाँ गई, हाँ वो किसके लिए बनानी है आपको चेयर, ये बनानी है, देखो an athletic taking rest after Taking a short break, sorry short break after a sprint. Sprint कर, स्प्रिंट मतलब तेज भागने के बाद एक एथलीट उस पर बैठ करके रेस्ट ले सके। कुछ डंडियों से बना लेना आप, या आप एक पोस्टर भी बना सकते हैं इसका, ठीक है। अब देखिए, musician, a musician playing an instrument, एक म्यूजिशियन जो इंस्ट्रूमेंट प्ले करे, बैठकर उस पर प्ले कर सके अपना इंस्ट्रूमेंट, या तो फिर एक आर्टिस्ट अपनी बैठकर ड्राइंग बना सके। आपको कुछ इस टाइप की चेयर बनानी है, ठीक है, और उसको ढाई सौ वर्ड्स में एक्सप्लेन भी करना है, ठीक है। और देखो यहाँ पर क्या है, a detailed, a detailed sketch, आपको एक स्केच बनानी है चेयर की, ठीक है, जो आपके घर पे, घर पे अवेलेबल होते हैं काफ़ी सारी चीज़ें, आप उसको पोस्टर पे ही बना करके लेके जा सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा आसान, ज़्यादा कठिन नहीं है, आसान ही है ये। तो आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप कौन सा वाला इसमें से बना रहे हो, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।